नमस्ते दोस्तों तो आज हम बनाते हैं बहुत ही हेल्दी और दिखने में जितनी शानदार उतनी ही खाने में टेस्टी रोल मिठाई। जी हाँ जब भी हम मार्केट से रोल मिठाई लाते हैं तो वो बहुत ही महँगी मिलती है। आज हम बनाएँगे ड्राई फ्रूट से रोल मिठाई, जिसे बनाने का तरीका सबसे आसान होगा और इसे आप स्टोर भी करेंगे एक से दो महीने, उससे भी ज़्यादा ये स्टोर होंगे, लेकिन ये बचेंगे ही नहीं, इतने टेस्टी बनते हैं। बच्चों से लेकर बड़ों तक सबको पसंद आएगी। और वैसे भी बच्चों के एग्ज़ाम चल रहे हैं तो उस वक्त बच्चों को ऐसे हेल्दी हेल्दी चीज़ें खाना सेहत के लिए अच्छा होता है। सभी मम्मियों का एक ही टेंशन होता है कि बच्चे अच्छे से खाना नहीं खाते हैं तो वह अच्छे से पढ़ाई कैसे कर पाएँगे। तो आप इस तरह से ये रोल मिठाई बनाइएगा, रोज़ एक सिर्फ इसकी एक वड़ी ये जो हमने बनाई है ना, एक रोल अगर बच्चे खाएँगे ना तो दिन भर चुस्ती स्फूर्ति से भरे रहेंगे। तो चलिए एनर्जेटिक रोल बनाना शुरू करते हैं। तो इसके लिए हमने सबसे पहले यहाँ पे लिया है 250 ग्राम अखरोट, उससे भी ज़्यादा होगा ये, मैंने अंदाजे से ही लिया है, देख सकते हैं। और अखरोट के क्या फ़ायदे हैं मुझे आपको बताने की ज़रूरत नहीं होती है, क्योंकि हम सब जानते हैं इसे ब्रेन फूड के नाम से भी जाना जाता है। और साथ ही साथ हम इसमें कुछ और ड्राई फ्रूट्स का यूज़ करेंगे जिससे इसका टेस्ट और ये हेल्दी भी ज़्यादा बनेगी। इसमें हमने एक कटोरी के करीब काजू, एक कटोरी के करीब ही काला मनुका, मनुका और खारिक का पाउडर लिया है, यानी कि खजूर का पाउडर, ड्राई खजूर का पाउडर है, जिससे स्मरण शक्ति भी बढ़ती है और आंखों की रोशनी भी बढ़ती है। और बादाम के फ़ायदे तो मुझे आपको बताने की ज़रूरत ही नहीं है। इन सभी चीज़ों को आप गूगल कर सकते हैं, आप ही दंग रह जाएंगे कि हमारे सेहत के लिए कितने ख़ास होते हैं। लेकिन अगर वैसे कहा जाए तो बच्चे ऐसे ड्राई फ्रूट्स नहीं खाते हैं, तो हम इस तरह से उनको खिलाएंगे कि वो मांग मांग कर खाएंगे। तो हमने यहाँ पे खजूर का भी यूज़ करना है, क्योंकि खजूर भी याददाश्त बढ़ाने के लिए सबसे अच्छा माना गया है। इन सब के अपने ही खास फ़ायदे होते हैं। जो कुछ हम इसमें इंग्रेडिएंट डालेंगे वो सेहत से भरपूर होंगे, यानी कि सेहत की खजाने की चाबी ही बनेगी ये रेसिपी। मीठी दवा है, ज़रूर बनाइएगा। अखरोट में मोनोसैचुरेटेड और पॉलीसैचुरेटेड फैट्स पाया जाता है, जो दिल की सेहत के लिए अच्छा माना जाता है। डायबिटीज़ के लिए भी फ़ायदेमंद है। पाचन संस्था की कोई भी आपको समस्या हो तो आप अखरोट ज़रूर से खाइएगा। अगर आप वेट लॉस करना चाहते हैं तब भी अखरोट फ़ायदेमंद रहेगा और दिमाग को तो ये तेज करता ही है। तो यहाँ पे अखरोट हमने भून लिए हैं, तो ड्राई रोस्ट ही इनको करना है। अब हम काजू और बादाम को भुनेंगे।
काजू और बादाम के भी अपने ही फ़ायदे होते हैं। बादाम एंटीऑक्सीडेंट से भरपूर पाया गया है। त्वचा की कोई भी समस्या हो या बालों की समस्या हो, उसमें भी बादाम काराबीन है। स्मरण शक्ति बढ़ाने के लिए, पाचन को बढ़ाने के लिए प्रोटीन से भरपूर होता है। ब्रेन सेल्स को ये मजबूत करता है तो बादाम हमें हमारे डाइट में ज़रूर से शामिल करना चाहिए। तो अब हमने यहाँ पे दो तरह के मनुके लिए है, जिसे हम ड्राई रोस्ट करेंगे। ये जो खजूर का पाउडर और हमने यहाँ पे खजूर लिया है, इसको भूनने की ज़रूरत नहीं होती है। हमने करीब करीब यहाँ पे एक कटोरी मन, काला मनुका और एक कटोरी प्लेन वाला मनुका जो हमने लिया है। आप सभी चीज़ें कम ज़्यादा कर सकते हैं, जैसे हमने अखरोट को ज़्यादा रखा, आप अखरोट को कम कर सकते हैं। काजू बादाम अगर आपको ज़्यादा डालने हो या आपके बच्चे ज़्यादा खाना पसंद करते हैं, वो चीज़ आप ज़्यादा डालिएगा। जो नहीं है या पसंद नहीं करते उसे कम भी या घटा भी सकते हैं आप, या फिर सभी चीज़ों को आप इक्वल भी ले सकते हैं। तो यहाँ पे हमने अखरोट का यहाँ पे पाउडर बनाकर तैयार कर लिया है। थोड़ा सा दरदरा सा रखा है, अगर ज़्यादा मोटे पीसेस है उसे निकाल दीजिएगा और बाद में काजू और बादाम के साथ हम इसको पीस सकते हैं। सभी चीज़ें हम यहाँ पे बारीक महीन पीस सकते हैं या फिर आपको दरदरा रखना हो तो आप दरदरा भी रख सकते हैं, लेकिन हम इसकी रोल बनाएंगे तो इसमें ज़्यादा दरदरा नहीं रहेगा, नहीं तो रोल अच्छे से नहीं बन पाएगा। तो चलिए अब हम यहाँ पे एक कटोरा भरकर जो हमने खजूर लिया है, जिसे घी के साथ भून लेते हैं ताकि खजूर थोड़ा सा सॉफ्ट हो जाए। खजूर स्मरण शक्ति तो बढ़ाता ही है, उसके साथ साथ कब्ज़ की समस्या को रोकता है, हार्ट हेल्थ को सुधारता है, गुड कोलेस्ट्रॉल को भी कंट्रोल में रखता है, हड्डियों को मजबूती देता है। खजूर खाने से हमें तनाव में राहत मिलती है। अब एग्ज़ाम चल रही है तो मानो या ना मानो, लेकिन बच्चों को थोड़ा सा तो तनाव होता ही है। तो आप इस तरह से ये मिठाई ज़रूर बनाइएगा। ये मिठाई तो है ही, लेकिन ये दवा का भी काम करेगी। तो देख सकते हैं हम लो फ्लेम पर खजूर को अच्छे से मैश करते हुए भून लिया है। खजूर को घी के साथ भूनने से इसका टेस्ट तो बढ़ता ही है, साथ ही साथ इसके गुणधर्म भी और भी ज़्यादा बढ़ जाते हैं। जो हमने एक कटोरी के करीब खजूर का यानी कि ड्राई खजूर का पाउडर लिया था, यानी कि खारीक का पाउडर लिया था, उसे भी थोड़ा सा रोस्ट कर लेते हैं ताकि उसमें भी कोई मॉइस्चर हो तो निकल जाए। जैसा मैंने पहले कहा, कोई भी इंग्रेडिएंट आप कम ज़्यादा कर सकते हैं। देख सकते हैं आप। अब हम क्या करेंगे, जो हमने पाउडर बना के रखा था अखरोट और काजू बादाम का, वो सभी इसमें डाल देते हैं। और जो मनुका हमने भून के रखा था उन्हें पीसा नहीं था, क्योंकि उसको पीसा नहीं जाता है, तो उनको हमने साबुत इसमें डाल दिया है। अब इस स्टेज पर अगर आपको ये थोड़ा सा सूखा सूखा लगे तो आप इसमें घी भी डाल सकते हैं। और हाँ, अगर आपको यहाँ पे ये थोड़ा सा ज़्यादा ही सूखा लगे, ये बंद नहीं रहा हो, तो आप क्या करिए, खजूर की मात्रा इसमें बढ़ा दीजिएगा।
क्योंकि क्या होता है कभी-कभी हम इसका पाउडर कैसे बनाते हैं, अगर आपने थोड़ा सा ज़्यादा ही दरदरा सा रहने दिया तो ये अच्छे से नहीं बनेगा, इसका रोल नहीं बनेगा अच्छे से, क्योंकि आज हमें रोल की मिठाई बना रहे हैं। तो आप इसमें खजूर की मात्रा बढ़ा दीजिएगा, ये अपने आप ही रोल की शेप में आएगा। हमने इसमें कोई चीनी या गुड़ या शक्कर ऐसा कुछ यूज़ नहीं किया है। नेचुरली ये मीठा होगा क्योंकि इसमें हमने खजूर और ड्राई खजूर का यूज़ किया है, तो इसे डायबिटिक पेशेंट भी बड़े आराम से खा पाएंगे। घी भी हमने इसमें बहुत ही कम यूज़ किया है। तो देख सकते हैं अच्छे से बन रहा है, तो हमें इसमें खजूर का पाउडर या खजूर डालने की ज़रूरत नहीं है। अगर आपका नहीं बन रहा हो तो आप इसमें खजूर थोड़ा सा और भून लीजिएगा और इसमें मिक्स करना है। तो हमने यहाँ पे फॉलिंग पेपर लिया है, देख सकते हैं इस तरह से हम इसको दबाते हुए, इसको अच्छे से प्रेस करते हुए इसका रोल बनाइएगा और इसे हम इसमें अब रोल करेंगे ताकि हम इसमें रोल का शेप अच्छे से दे पाएंगे। अगर आप चाहें तो इसके लड्डू भी बना सकते हैं, लेकिन इस तरह से अगर बनाएंगे ना रोल मिठाई तो दिखने में बहुत ही बढ़िया दिखती है और इसे खाने में भी सुविधा होती है। एक पीस लीजिए और झटपट खाइए। देख सकते हैं इसको रखने की ज़रूरत नहीं होती है, इसके साथ अच्छे से इसको प्रेस करना है। अगर आप इसको जैसा शेप चाहे वैसा दे सकते हैं इसके बाद। और इसे अब हम निकाल लेते हैं, इसको हमें रखने की ज़रूरत नहीं होती, इंस्टेंट ये बन जाता है। तो चलिए अब हम इसको निकाल लेते हैं। इसने अपना शेप ले लिया है, बढ़िया, कितनी शानदार दिख रही है, आप देख सकते हैं। परफेक्ट यहाँ पे हमारी खजूर की मिठाई बनकर तैयार हो गई है, जिसे हम मार्केट से लाएंगे तो बहुत ही महंगी मिलती है। हमने इसे घर पे बनाया है तो जो चीज़ हमें पसंद है वही हम इसमें डालेंगे, जो पसंद नहीं है हम इसको स्किप भी कर सकते हैं। काटने से ही आपको पता लग रहा होगा कि कितनी बढ़िया यहाँ पे हमारी रोल मिठाई बनकर तैयार हो गई है। दिखने में जितनी शानदार है उससे कई गुना ये टेस्टी है और हेल्दी कितनी है ये तो आपने देखा ही। तो चलिए इस तरह से आप एक बार ये रोल मिठाई ज़रूर बनाइएगा और आपके अनुभव मेरे साथ ज़रूर शेयर करिएगा। इसे दिन में एक बार खाइए और दिन भर चुस्ती स्फूर्ति से भरे रहिए। तो चलिए मिलते हैं नई वीडियो के साथ।